स्वागत है आपका मेरे आउसम चैनल एडवांस दोस्तों फाइनली हमने यह प्रोजेक्ट भी स्टार्ट कर दिया है इसके अंदर हम बनाएंगे बाद में हम पहले इसका फ्रेंट कर लेते हैं और साथ की साथ हमारा एड्मिन भी चल रहा है अगर आपने मेरी प्रिवेस वीडियो नहीं देखी यह वाली एड्मिन वाली तो आप जाके इसको चकाउट कर सकते हैं जब यह हमारा कंप्रिट फ्रे करना इसमें अगर आप मेरे चैनल पर नहीं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें इसमें सीखने को आपको बहुत कुछ मिलने वाला है तो फाइनली हमने प्रिवेस वीडियो में इसको हमने रन कर लिया था इंप्यम स्टार्ट करके ठीका ना यह हमारा पूरा फ प्लीजी नहीं चाहिए ठीक है न यह भी नहीं चाहिए लोगों आ ठीक है एंड हम आएंगे यहां पर एंड यहां पर हम पूरा इसको क्लीन कर लेंगे ओके एंड यहां पर सिंपल एक एप.css ही रखेंगे ठीके दोस्तों एंड यहां पर इसको अब रिफ्रेश्च करके देखते हैं जरा ठीके न हमने इस सारा यहां पर हटा दिया एंड इंडेक्स.js में तो कुछ होता ही नहीं आपको पता है यहां पर एक यहां पर एक रूट यहां पर एक रूट आईड़ी में एक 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 रूट के अंदर सारा हमारा इससली कंटेंट रूट होता है तहए इलकल इंड यहां पर जाके यह देखि briefing रूट यहां पर आ जागा एंड इसमें रहा फेर क्लीन कर लता हुत इंड फींक है यहां पर इर्र देगा यह नहीं हां वह पास ठीक है और यह क्या है यहां यहां पर यह प中共 यह बोल रहे हैं ठीक है तो दोस्तों यह हमारी पूरी क्लेन हो चुकी है ठीक है मैं इसको क्लोज करता हूं यहां पर लिखता हूं इक कॉमर्स वेबसाइट इन रियक्ट जीएस ओके देखिए यहां पर आगया ठीक है एंड इसमें हमारे जो पैकेज हैं जो हम यहां पर यूज करने वाले एक तो बूस्ट फोर है ओके एंड हमारा मैटेरिल यूई है बात क्यों पर यहां पर हम यूज करते हैं ठीक है न तो एंड जीएस तो मैं यहां पर इंस्टॉल करता हूं एंड पियम इंस्टॉल करेंगे ओके एंड उसके बाद हमारा मैटेरिल यूई है यूज करेंगे और रियक्ट आइकन्स ठीक है एंड यह तो मारा इंस्टॉल हो रहा है एंड अपना एक करके इंस्टॉल कर देंगे हैं आपर हम कि बूस्टर फोर अब बूस्टर फोर एंड पियम रियक्ट कि यह वाला नहीं है कि हमको सिर्फ इसकी एक से मतलब होता है कि ठीक है कि हम पहले बागी इंस्ट्रॉल कर देंगे है यह इंस्ट्रॉल हो गया एंड प्रियक्ट आइकन्स हम इंस्ट्रॉल कर लेंगे ठीक है इसके बाद हो तो इंस्टाल प्रियक्ट वर्ण आफ बॉस्ट्राप उसिं न्प्यम थैंग रमी इन रियक्ट्यस कि दूस्तों मेरे पास से एक वह भी है कि हम जो यह वाली पहले बना रहे थे ना इसमें यहां पर दिया हुए पैकेज बूस्ट्राप का देखिए यहां पर ठीक ना 4.1.3 इसे में कोपी करूंगा एंड अपने पैकेज डॉट जैसन में जाओंगा एंड यहां पर इसको एड कर दूंगा ठीक ना बूस्ट्राप ठीक ना पर इंड बूस्ट्राज दुबारा रन करोंगा न तो यहां से अटमेंटिकली आपको आपके नौड मोडिल में भी एड कर देगा आप अगे बूस्ट्राप ठीक है ओके तो आप ऐसे करके भी इसको इसको इंस्टॉल कर लेंगे एंड यह तो हो गया शेर यहां पर इंस्ट्राल करना है यह इस तो यह इंस्ट्राइल के लिए आप जैसे इस्ट्राइल में इस्ट्राल करते हो ना यहां पर यह इस्ट्राइल करने पड़ेंगा अगर हमको इस प्रोजक्त में कहीं पर आइकन्स की रिक्वाइर्मेंट होगी न तो हम यहां तो रियक्ट आइकन्स करेंगे यहां मेटरिल आइकन्स करेंगे दोस्तों ठीक है चलिए तो यह भी इंस्ट्राल हो जाएगा तो हमने भी तक क्या किया देखिए इंस्ट्राल कर लिया मैं आपको पैकिश.json में दिखाता हूं कि एंड हमने यहां पर मेंटरल यू आई इंस्ट्रोल किया यहां तक है एंड उसमें बुूर्ट आइकन्स एंड ऑंड रियक्ट राउटर डॉम इंस्ट्रीकान्स करते ठीक है एंड यह आई यहां पर अगर इसका होता है तो यहां पर अभी देखिए अभी हमको अपना एप्लिकेशन को यहां पर क्लोज करके इसका टर्मिनल ठीक है ना एंड इसको दुबारा एंप्यम स्टार्ट करना पड़ेगा एंड पर हमने यह gain ll किया सारे इस वज़े से थे जिक ना एंड जैसे यह अब open होता है तो यहां पर एक क्लास में फाग्ट करी टेक्च यह देखेंगे यहां पर हमारे सारे पैकेज बिल्कुल इसी तरीके से हमारे इंस्टॉल हो चुक है ठीक है यहां पर अच्छ है ओके यहां पर हमको ना यहां पर फाइल भी तो एड करानी है इंपोर्ट कि अंदर डिश्ट में css में एंड बूस्ट्राइब डॉट में डॉट सी एसस यह वाली फाइल हमने यूज कर ली एंड अब आप देखोंगे यहां पर देखिए वाव गाइस यानि कि हमारा बूस्ट्राइब 4 भी इसमें फ्राप और त्रीक से इंस्ट्रम उचके ठाक है ठीक है तो फ्रेंट्स घ्रेंश के लिए आख यूट्रा दॉट्रर करें थेलेंगे अंद आीघ्ल च्ट लगी है ऑई अ क्ए आयू पको आज की वीडियो अच्छी लगी है ओके एंड फ्लीस मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर करते हैं ना भूले ओके मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यू फॉर दाव वाचिंग डिस वीडियो